आप सब अमीरे के सब ठीक होंगे मैं भी विल्कुल ठीक हो अलागा शुकर और रमजान जैसे कि आने वाला है तक रिवन दो हफते बाखी रहे गए तो मैंने का कि रमजान की प्रेप्स कर ली जाए तो थोड़ी वह त्यारिया मैंने की हैं जो मैं आप से शेयर करूंगी वैस के चिकन शामी कबाब क्योंकि मैं ब्राइट पर भी हूँ तो इसलिए मुझे कबाब बनाने पड़ें के ताके में और दूसी जो फ्राइड आइटम जो ना खाओं बड़ बागी फ्रामिली मेंबर्स कि रहे तो ख़र आपको करना पड़ता है सबसे पहले यहाँ मैंने वन अच्छा लगता है इस वजा से थोड़ी सी लग हाफ टीस्पून के करीब यहां पर जो डाल है बने सोक करके रखी हुई थी तक रिबन एक घंटे के लिए इसका पानी निकाल के हम इसको भी एड़ कर लेंगे इसमें मिस करने के लिए और चिकन यहां पर बने वन केजी ली मसला होता है आपका जो मसाला है वो ज्राइ होने बहुत टाइम लगाता है प्याज एड के लिए था मैंने एक लाइड साइस का और यह है जी हमारी दाल यहां पर डन हो चुकी है और जो चिकन है उसके रेशे जों से आप देखे बनना शुरू हो गए थे और जितना भी मु चिकन के लिए जारा है तो यह डायट के लिए परफेक्ट है डाल मेरे कम डाल थी आप चाहें तो दोनों की क्वांटिटी इकोल भी कर सकते हैं नेक्स पर बना लूंगी चिकन के चपनी कबाब सबसे पहले मेरे यहां पर अनियन से लिए इनको मोटा मोटा चॉप किया था म देख लिए हैं और साथ मेरे ग्रीन शिलिस में आड़ कर दी यहां पर लिया है कीमा यह भी तेक्रिबन ग्रैम्स कीमा है बड़ा अनियन लिया था मैने उसको चॉप किया भी साथ में एक डेबल स्पून भड़के जिए गालिक पेस्ष एड़कर दिया मैने और जो अनियन ह पर बेशे के नहीं होते हैं इस विज़ा से यहां पर झो है अपर एड़ कर सकते हैं रेच्वी पवादर जो जीरा हो था वह एड़़े और अमधिया सब्सक्रग करने अपने इसके बाद एक ना ए, आपने और इसका आपने अपने उसके लिए गीला कीला सा मिक्सुर बना था विजये voulez-बेशन ना क Barcel कैमित वहां ज्ट नहीं होती है अगर वीजये था ऊपर आफ बेशनल में प्रिज्व में अगर्पयेट्ट के दो टाने सकते हैं आफे इसको सब्मक्रीड के सब्सक्राइबयों कीuuuu प्रेकींग को शीर्स होती है युसको मैं फ्रीज कर लिया था फ्रीज करने के बाद यह आप इनको एजली इसके बाद मैंने कप चट्टिया बना लेते हैं तो चट्टिया के लिए मैंने खजूरे ले ली हैं एक कप के करीब अगरे ने वेट में देखा रहा तो यह तक्रीबन 500 ग्राम से हाफ के लिए साथ में इमली कप ले लिया था इसमें बिल्कुल भी घुटलिया नहीं होती है तो वह भी तक्रीबन 200 ग्राम सी और साथ में ले लिया है लेसन के जवे 5-6 और साथ ही मैं ले ली थी जिंजर जो है मैं तक्रीबन 2-2 इंच का टुकडाई करिया था उसको बारीक तो नहीं काटा था बट बड़े-बड़े 3-4 पीसे में काट लिया था तो यहां पे पानी मैं तक्रीबन 1 कप के करीम उसमें डाल दी है मैंने डेट और इमली साथ में मैंने आड कर दिया है लेसन और जीरा डाला है मैं एक टिबल स्पून के करीब एक टिबल स्पून जो है वह हमने जाले है चीजी फ्लेक्स क्योंकि यह काफी सारा मिक्स्टर बनेंगा और डेट्स मिनट के लिए चुँके खजूरें भी थोड़ी सॉप्ट सी थी और जो है इंबली का इसमें पर गूट लिया थी बट भी मुझे इनको स्ट्रेन करना था तो यहां पर मैंने काफी थीक सा मिक्स्टर था तो थोड़ा थोड़ा सा पानी एड कर लिया था जब स्ट्रेन हो ग गई थी तो नेक्स्टम में आते हैं जी ग्रीन चटनी यह तो हमारे घर में रेली होती है वो कोड़ों के साथ समोसों के साथ अगर कभी कभी दिल चाहतों मैं दही बलों के ओपर भी डाल ले तो इस दफ़ा मैं ने भले नहीं बनाए क्योंके मैं नहीं चाह रही थी क्यों बनाए मैं कोई दूसरा अलटरनेटिव ढूनों कि अगर वो एर फार में बन जाते हुए तो आइवल मेक तेम यहां पे ग्रीन चुटनी के लिए हमने लिया है धनिया फुदीना जीरा ले लिया है एक टेबल स्पून के करीब लेसन के जवें हैं आठ से दस और साथ में हरा जाती है तो मैंने का जितने भी मेरे पास इंग्रीएंस पर इनकी जली से हम चटनी बना लेते हैं ग्रीन चिली मेरे पास बहुत तेज वाली थी तो एक क्यूब जोन सी आपकी दो दिन तक चल जाएगी क्योंके हमारे घर में सिर्फ तीन लोग है जो चटनीया खाएंगे मे सब्सक्राइब जो पानी है जो चोड़ देती हैं तो यहां पर तेकरीब 15 के करीब क्यूब सब्सक्राइब होते हैं वैसे भी अगर आप चाहें तो बाद में फिर बनाते हैं इसमें कोई बहुत जादा टाइम नहीं लगता बाट यह कुछ आप मैं यहां पर जीरा पीस्ट क्योंकि आप दो ही दिन में इतने सारी काम नहीं कर सकते हैं हम रम्सान में बनाते हैं जी सूप जिसमें ओट्स होते हैं बार्ले होते हैं साथ चिकन होता है या मटन जो आपको पसंद होया बैट कर सकते हैं यहां पर में गंदम की जो दनिया होती है जाए होल बीट होती है उसके पीसिस होते हैं वो ली थी हाफ केजी और वन केजी लिये था बारले इसको अमेरिकन गंदम भी कहते हैं जब जहां जिस शॉप सम लेके आये थे वहां पर वैसे यह बारले हैं काफी मोटे मोटे बहुत ही अच्छे लगते हैं सूप में एक तो सूप बहुत ज़्यादा यहां पर मॉंक फली का जो होता है ना एक उसका कवर्ड चिलका सा था तो यहां पर मैंने का चले इनको भी डालके रख लेते हैं ताकि बाद में रमजान में मुझा मसला नहीं हो तो यह 1.5 kg के करीब है और मेहाल से जार्ग ज्यादा बढ़ा था फिर नेक्स हम अभी में ब कर लिया था वन केई चिकन से आपके तकरिबन 60 रोल्स एजी लिए बन जाते हैं अगर आप उसमें बर बर के फिलिंग करते हैं तो तो अभी यह मिक्शिर करेंगे पहले रोल्स को मैं निकाल लिया था ताकि था हो जाए क्योंकि यह फ्रीजर में होते इस वजा से सबसे पह अगर आपको बहुत ज्यादा है क्रण्ची रखनी है वैजी टेबल्स तो आप पर यह चीकर अड़ कर सकते हैं मुझे क्योंकि स्प्रिंग अड़ करें था था कि इनका भी जो थोड़ा सा रोस्मेल होती है वो खतम हो जाए क्योंकि बच्चों ने भी खाना होता है तो बच अगरी जिकन तर्फी केजी टेकन में वन सिक्षी गोल्स रड़ी होते है मुझे यह बच्चों के लिए बनाने थी तो इस विरा से मैंने का कि जो बच्चों के होंगे उन्हें में सेपरेट कर लूं कि बच्चों को बहुत सब्सक्राइबल्स होती है निकालना शुरू करें निकालना के मुझे काला शुर्माइबल्स स nerede मेल बनाने रखेसिया ने उन्हें कि और जो में वर्चों के शुक है कि आप का मैंतुरू मेरान से मेरा सघशन। और मैं इसमें बहुत जादा स्पाइसे भी आड़ नहीं करूंगी वो बच्चों के विरास है जो हम अपने लिए बनाएंगे तो फ़र उसमें स्पाइसे आड़ हो जाएंगे नहीं तो आप चिटनी के साथ मिक्स है मैश करके खाते हैं तो बात बन जाती है काफी यमी हो जाते हैं और दूसरे एक रमजार में बहुत ज़्यादा स्पाइसी नहीं भी खाना चाहिए क्यूंकि आपका मैदा खाली होता है सुबह से और अब एक दम से आप बहुत प्रेश ब्लयक पैपर है मैं हमेश हें घर में क्रश करके यूज करते हुद यह बहुत ज़्यादा बाच इसकंदे कि यह मुझे पााउडर उता है उसका प्राइजिया होता है उसके अब हां फीलिक्वर्न किया को तो उड़माइदी हुआ है वेस थोड़त की क्राइसु का कैने तो मैंने गाल के स्प्रिंग बना लेते हैं मैं इसको आप व सकें यह करना है कि आपने क्रूर्टिक्षे करने हो। ट्रॉंकी अचे हुआँ तो अछोगता के बहुत हैं कि अपने यv somehow समोसा को हैंडल करना मुझ्किल होता है यह टाइम लेते हैं और समोसा मुझे जल्दी बन जाते हैं तो खर्देब करना में थोड़ा सा मुझकिल होगता है भी पर इसा होता है वीडियो में आगे बनने से पहले अगर आपको मेरी वीडियो थोड़ी सी वेची लगी हो बस आई हो तो फ्लीज ज़रूर लाइक कीज़ेगा बहुत जादा मैंने चोटी सी मेरी बच्ची है उसको भी साथ साथ देखना बटा तो कि मैं दो से तीन दिन लग गए थे मुझे सारी वीडियो बनाने में करने में तो मैंने यहां पे ने दो तीन तरीके से फोल्ड किया था इस तरह से एक तो जैसे हम बनाते हैं फर्स टाइम मैं आपको बताया दूसा ही इस तरह से इसके दोनों कॉर्णर जोन से उनको सिम्चा के बट इसमें भी थोड़ा सा जादा लगता और यही जो पती होती है यह उतनी बड़ी नहीं होती है नियुक्त नुर्मली पाकिसान में मिल थी है जो फोड़ा सा बड़ा होता है लाइक लैंध मेंनी बट वीद में वह थोड़ी सी बढ़ी होती है इससा से भी थी रोस बन जाते हैं साथ मैं तो इसके साथ अपने अच्छी से स्टिक कर सकते तो यहां पर जी फर्स बैक्स जो मेरे रोस कता बनके रेडी हो चुका है तक्रीबन मुझे 35-40 मिनट्स लगे थे और मैं तक्रीबन यह थी पैक्स जैनके 60 रोस बना लिए थे देखें जैसे पैक हो चुके हैं अच्छे से सील भी हो चुके हैं तो अब मैं इनको पहले ऐसे फ से सील हो जाते हैं वह वाले थे तो खर यहां पर जो फर्स बैच बना था थे कि बन फॉर पैक्स में आए थे मेरे 30 सुरी 60 फिफ्टीन इच में डाले थे नैक्स में बना लूंगी समोसों का मिक्शर यहां बे ले लिए मैंने बीफ और बीफ में देखें बन दो से तीन फ्राय करने के लिए लिए ख़तने कि लिए आपको भुनाई तो करनी बढ़ती है सबसे पहले मैंने इस ने को दिया है घरनिया पाउडर जीरा पाउडर लालमिश पाउडर हल्दी पाउडर थोड़ा सब ब्लैक पेपर पाउडर यह सारी चीज़ें आड करने के बार इसमें आड करते हैं चीली फ्लेक्स और यह सब चीज़ें मैं आड कर ली थी जब कीमे की तकरीबन 10-15 मिट भुनाई हो चुकी थी अच्छे से उ मिक्स हो चुके तो यहां में वन टेबल स्पून भर के जिनर कालिक पेस आड कर गया था और यह की मांड गया था मैंने वन केजी और मैंने इसमें जाला तर खड़े मसाले आड नहीं किया थे क्योंके बच्छे नहीं खाते हैं और खाते काते मुह में आज है तो बिल्कुल अच्छा फील नहीं होता है यहां पर इसका टेस्ट काफी अच्छा लगता है इसलिए मैंने एड कर लिए और अच्छे से जब मिक्स हो जाएगा यह इसकी भी हुश्बूस में आ जाएगी तो हम एड कर देंगे ऑनियन और यहां यहां पर मैं डालती हूँ क्योंकि इनका क अच्छा लगता है यहां पर दो बड़े साइस की ओनियन ने चॉप कर लिए थे ओमलेट कर लिए थे बलके में चॉपर में चॉप नहीं किया थे क्योंकि उससे बहुत ज्यादा चोटे हो जाते है इस वज़ए से अच्छे से इसको भी मिक्स कर लेंगे हम तरीबन दो से त लगी हो तो प्लीज लाइक कीज़ेगा सबस्क्राइब कीज़ेगा अपने फ्रेंड फ्रेंड के साथ जरूर शेयर की जाएगा ताकि मुझे मेरी मैनत वसूल हो जाए नेक्स मैं यहां पर बना लूंगी चिकन के समोसों का मिक्स्चर तो सबसे पहले वने वने के जिब बो ऑड़ियर कंगे हम मुझे की कोई परवानी होती है ख़ैर काम तो होई जाता है तो इसके बाहत हम कीमme करेंगे ने के डिया तो दिर्श और इसके किमे की तरह लगेगा जैसे के तकर चेंज होता है तो यहां पर देख सकते हैं जब दो बन करेंगर के बाद लिए नहीं से 9- क्रोड़ ने के यह थोड़ीव स्कूल तो एड डिए में अड़ी अड़् नहीं अड्क वेड लिया तो तो जुड़ा से रिट कर लिया मैं यह था आप यह सब्सक्राइब करते हैं नहीं तो इसलिए नहीं जाओं और एक जाओं साथ नहीं हुआ हुआ है कर दूंकि ताकि जो है बैलन्स हो जाए क्योंकि मुझे लग रहा था कि मिन्ची बिल्कु भी फील नहीं हो रही इस वज़ा से यहां पर मैंने से ना फ्रोजन जो मटर होते हैं वह एड कर लिये थे यह पस काफी टाइम से पड़े वर थे तो मैंने का कि इसने भी एड कर ले इससे पहले के एकस्पार हो जाए साथ में प्रीच को भी हमने खाली करना ही होता है मटर मैंने इस स्टेज पर एड किये थे ताकि यह इसके साथ भून भी जा उनका जो थोड़ा सा कच्छा पने वो खत्म हो जाए और यह गल भी जाए फोजे मटरों को वैसे गलने के लिए अब टेस्ट के लिए आप चीज एड कर सकते हैं मैंने चीज को स्किप कर रहा था क्योंकि मैं चीज के समोसे अलग से बनाओंगी आलू बोइल कर ले थे मैंने एक लाइट साइस का और वो भी मैंने इससा से में डाल लिया था तो फिलहल सबसे पेला बीफ के समोसे बना ले और फिर मैंने का कि आपको भी दिखा दू कि मैंने कैसे फोल्ड करती हूं तो थोड़ा सा मिक्स्टर लेने हमने वन टी स्पून के करीब क्यूंकि ज्यादा लेंगे तो यह आप से हैंडल ही नहीं होगा यह जो एना फट जाती हैं तो नेक्स ताम मैं घर में बनाने की कोश को फोल्ड करते हैं बस ही एक आपके सामने फोल्ड के था मांकी सारे मैंने ऑफ दी केमरा फोल्ड करके रख लिये थे और यह बना लिये थे मैंने समोसा खाया दूसरी पटी अच्छी थी बाट उनको भी एकि आपने ओपन एर में नहीं रखना तो शिकन के समोसे भी मैंने बना लिये थे बट मैंने यहां पर शेयर नहीं किये थे क्यूंकि वीडियो और इडि काफी लमबी हो चिकी थी तो यह हैं जी सारी तैयारियों जो मैंने की है यह चीज़ रोल्स हैं इन पर नाम लिख लिए वागए और इंपना लिख लिए ते मुझे पता था तो आपने जो शामी कबाब है वो भी मैंने रख लिये थे अभी मैं आपको ये भी बता दूँए कि मैं इनको फिज में कैसे और्गनाइज किया था तो मेरी आज की वीडियो यही पेंड होती है उमेड करती हूं कि आपको अच्छी लगी होगी अच्छी लगी हो तो प्लीज जूर लाइक कीज़ेगा शेयर कीज़ेगा और कमेंट सेक्शन में जूर बताएगा कि आपको मेरी आज कीए वीडियो रमजान की त्यारी कैसी लगी अल्लाबाक आने वारे महीने को हम सब के लिए बहुती रहमतों वाला बनाए और हम सब की मुश्किलों का असान करें और हमाई रिजिक में बहुत ज़्यादा बरकता करें आमीन सुम्मा मीन मिल दें इस वीडियो में अल्लाहाफेज